आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में App Drawer kaise lagaye सकते हैं, यानी कि यहाँ पर आप स्वाइप करके एप्लीकेशंस को कैसे ओपन कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारे फ़ोन में App Drawer नहीं लगा है। तो यहाँ पर इस फ़ोन में App Drawer को हम सेट करेंगे। तो अपने फ़ोन में App Drawer को ऑन करने के लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको ये वाला एक ऑप्शन मिलेगा होम स्क्रीन। तो होम स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक करिए और होम स्क्रीन पर क्लिक करने के बाद आपको होम स्क्रीन में ये वाला एक ऑप्शन मिलेगा होम स्क्रीन, इस पे क्लिक करिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे और अगर आपको ये ऑप्शंस नहीं मिलेंगे तो आपको सेटिंग्स में आने के बाद ऊपर सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा और आपको सर्च करना है होम स्क्रीन। और आप देख सकते हैं होम स्क्रीन सर्च करने पर ये वाला ऑप्शन आएगा, तो इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद होम स्क्रीन पे क्लिक करेंगे। आपके फ़ोन में होम स्क्रीन स्टाइल के नाम से हो सकता है, तो इस पे क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आएंगे। एक आएगा क्लासिक जो कि आपका नॉर्मली सेलेक्ट होगा इस टाइप से। अब साइड में एक ऑप्शन आपको मिलेगा App Drawer या फिर विद App Drawer, इस पे क्लिक करेंगे। अब थोड़ा सा वेट करने के बाद आप देख सकते हैं इस टाइप से App Drawer आपके फ़ोन में चालू हो जाएगा। तो इस तरह से App Drawer को आप अपने फ़ोन में ऑन कर सकते हैं या फिर चालू कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।